और जब हमारे भीतर ये भाव गहरा हो जाएगा कि मैंने अब आज से शिकायतें हटा दी, मैं खुश मिजाज हो गया, मैं सुखी आत्मा अपने आप में महसूस करने लग गया। अभी तो हम कहते हैं मैं दुखी हूँ, मैं कहता हूँ आत्मा शब्द इसमें और जोड़ दो, क्योंकि आत्मा शब्द बोलते ही अंदर की क्वालिटी बढ़ जाएगी। फिर ये नहीं लगेगा, फिर ये लगेगा भाई अरे भाई दर्द तो शरीर में है, मुझे काहे का दर्द है, मैं तो सुखी आत्मा हूं। कोई भी व्यक्ति महीने में तीस बार इसको बोल कर देख ले, महीने में तीस दिन रोजाना एक बार भी अगर सुबह हमने बोल दिया, तीस दिन बाद अगर आपको कभी बुखार भी आ गया तब भी आप कहेंगे मैं सुखी आत्मा हूं, ये बुखार शरीर का धर्म है, मेरा गुण धर्म नहीं है। तो मैं कह रहा था कि अपने भीतर से शिकायतें हटा दो, ताकि अब मैं जो बातें कह रहा हूं सुखी जीवन के सीक्रेट समझने के लिए, सुखी जीवन का पहला सीक्रेट है प्रेम। सुखी जीवन का दूसरा सीक्रेट है पुरुषार्थ, और सीक्रेट तीसरा है प्रसन्नता। क्या क्या है? नंबर एक प्रेम, नंबर दो पुरुषार्थ, और नंबर तीन प्रसन्नता। दिमाग में ले लीजिए पहले सुखी जीवन का राज आत्मसात करने के लिए। वापस बोल लो, नंबर एक, सब बोल लो भाई। देखो ये सब बातें मैं ही अर्ज कर सकता हूँ, क्योंकि मैं ही सब लोगों को लवली मैन बना सकता हूँ। बाकी तो गुरु महाराज आपको ये प्रेम की बात कहेंगे नहीं, पर मैं आपको प्रेरणा दूंगा। पहला है प्रेम, दूसरा है प्रसन्नता, और तीसरा है पुरुषार्थ। स्वयं के जीवन को सुखी जीवन बनाने के लिए ये तीन सीक्रेट हैं। पहला है प्रेम। किसी घर की दहलीज पर श्वेत पोशाक पहने हुए सफेद दाढ़ी वाले दैदीप्यमान चेहरे वाले तीन पुरुष प्रकट हुए और घर की दहलीज पर पहुंच करके उन्होंने आहट की घंटी बजाई। अंदर से गृहिणी निकल करके आई और उसने जैसे ही अपने सामने तीन चमकते हुए दैदीप्यमान चेहरे वाले तीन देवदूतों को अपने सामने देखा तो पूछा, आइए आप कौन हैं, आपका परिचय क्या है? बोले, हम देवदूत हैं, हमें देवलोक से भेजा गया है धरती के कल्याण के लिए, हम तीन देवदूत आए हैं तुम्हारे घर के लिए। बोले अंदर पधारिए, आपका स्वागत है, अगर आप तीन देवदूत हैं तो मेरा पूरा परिवार घर में ही है, आप अंदर पधारिए। बोले नहीं, हमारा नियम है हम अंदर तो आएंगे पर तीन में से कोई एक आएगा, बाकी के दो लोग दूसरे घर के लिए रवाना होंगे। तो बोले कि आप तीन हैं तो कौन से आएंगे, मैं कैसे आपको पहचान पाऊंगी? बोले हम तीन देव हैं, पहले देव का नाम है धन देव, दूसरे देव का नाम है यश देव और तीसरे देव का नाम है प्रेम देव। तुम इनमें से जिसको अपने घर में आमंत्रित करना चाहो उन्हें अपने घर में आमंत्रित कर सकती हो। उसने सोचा कि भाई मैं तीन तीन देवदूत भगवान के द्वारा भेजे हुए आए हैं, अब मैं किसको बुलाऊं और किसको ना बुलाऊं। अगर मैंने एक को बुला लिया और घर वाले बाकियों ने अगर कहा कि तुम्हारा माथा खराब है तो तुम इसको बुला के ले आए, उसको बुला के लाते, बोले एक मिनट ठहरिए, मैं अपने पति से बच्चों से पूछ के आती हूँ। वो महिला अंदर जाती है, पति बही खाते लिख रहे थे, पैसे गिन रहे थे, रोकड़ बही जमा खर्च अपना ठीक कर रहे थे। बोले कि इस तरह से बाहर तीन देवदूत आए हैं, कहते हैं एक का नाम धन देव, दूसरे का यश देव और तीसरे का प्रेम देव। बोले हम तीन में से कोई एक देवता, एक देवदूत तुम्हारे घर आने को तैयार हैं। पतिदेव आप ही बताइए कि किस देव को लेके आऊं? बोले सो पूछने की बात क्या है, दिन रात पैसे के लिए तो भागते हैं, जा और बोल दे धनदेव घर में आ जाए। तभी बेटा आया, क्या पापा दिन भर पैसा पैसा करते हैं, गांव में अपनी दो टक्के की तो इज्जत नहीं है। आप तो मम्मा एक काम करो, पैसा अपने पास बहुत पड़ा है, गिन गिन करके थक गए, जमा कर कर के थक गए, गड्डियां रख रख के थक गए, आप तो जाइए और यश देव को लेकर के आ जाइए। यश अगर गांव और नगर में रहेगा तो अपने आप ही हम धनवान भी रहेंगे। मम्मी की भी बात जच गई, पहले पति की बात जची, फिर बेटे की बात जची। मम्मी जैसे ही वापस गेट की तरफ जाने वाली थी, इतने में बाथरूम से निकलकर बहू रानी आई और उसने कहा मम्मी जी, मम्मी जी प्लीज एक मिनट रुकिए, अगर आप मेरा कहना माने तो आप धनदेव को भी छोड़ो, यश देव को भी छोड़ो, आप तो प्रेम देव को घर में बुला करके ले आइए। अरे घर में अगर प्रेम रहेगा, घर में अगर खाने को दो रोटी रहेगी और खाने वाले चार रहेंगे, पर प्रेम साथ में रहेगा तो उसको भी अपन मिल बांट के खा लेंगे। अगर कभी दुख भी आ जाएगा, तकलीफें भी आ जाएगी, पर अगर प्रेम रहेगा सब में तो उन तकलीफों को भी हंसते हंसते हम सह जाएंगे, उनका भी हम सामना कर जाएंगे। प्रेम देव को मम्मी आप ले आओ। हालांकि छोटों की बात बड़ों को जल्दी भेजे में उतरती नहीं है, पर पता नहीं सास को बहू रानी की बात जची, वो गेट की तरफ गई और जाकर कहा कि आप तीनों में जो प्रेम देव हो वो हमारे घर में आ जाए।
ये सुनना था कि देवदूत मुस्कुराया और मुस्कुरा कर कहा, हम्म, तुम होशियार हो, मुझे नहीं पता कि ये सलाह तुम्हें किसने दी, पर तुम हो होशियार। बोले आप तो अंदर पधारिए। और प्रेम देव मुस्कुराते हुए अंदर आया। तो जैसे प्रेम देव ने आंगन तक दस्तक दी कि तभी पीछे रहने वाले दो देवदूत भी वो भी अंदर चले आए, धनदेव और यशदेव। वो दोनों देवता भी अंदर चले आए। तो तीनों देवता को अंदर देखा, बोले मैं चौंक पड़ी सब, मेरे मन में एक शंका उठ रही है, आपने कहा था कि हम एक देव आएंगे, पर आप तो तीनों देव आ गए। बोले बहिना तुमने बड़ी चालाकी का काम किया, अगर तुम धनदेव को बुलाते तो अकेला धनदेव आता, यशदेव को बुलाते तो अकेला यशदेव आता, पर तुमने प्रेम देव को बुलाया तो भाई जहां पर प्रेम रहता है वहां धन और यश तो अपने आप आ जाया करते हैं। जहां प्रेम रहता है वहां पर धन और यश तो अपने आप आ जाया करते हैं। सुखी जीवन का राज इस प्रेरक प्रसंग के जरिए अब आप लोगों को समझाऊंगा कि जहां जहां प्रेम होता है वहां वहां धन और यश तो अपने आप आया करता है। चाहे परिवार हो, चाहे समाज हो, चाहे दुनिया हो, यहां पर अगर हर हाल में किसी की जरूरत है तो वो है प्रेम। मैं तो चाहता हूं हर आदमी हैप्पी मैन और लवली मैन बने। लोग केवल वैलेंटाइन डे के दिन ही क्यों बोले I love you? मैं तो कहता हूं हर रोज, हर दिन, हर घड़ी हमारे जीवन से प्रेम झलकना चाहिए और हमारे मुंह से सबके प्रति कण से लेकर परमात्मा तक हमारे लिए भीतर में भाव हो, I love you, मैं तुमसे प्रेम करता हूं, I love you to, मैं तुमसे भी प्रेम करता हूं, तुमसे भी प्रेम करता हूं, तुमसे भी प्रेम करता हूं, मैं सारे जहां से प्रेम करता हूं। हमें यही समझाया गया कि वसुधैव कुटुंबकम, ये पूरी धरती तुम्हारे लिए एक कुटुंब की तरह है, एक परिवार की तरह है, और यहाँ पर किसी के साथ भी नफरतें मत पालो, सबके साथ प्रेम पालो। जीव अकेला आता है या दस बीस साथ आते हैं? अकेला आता है। जीव यहाँ से जब जाता है तो अकेला जाता है या दस बीस को साथ लेके जाता है? अकेला जाता है। यही तो मर्म की बात है कि जीव आता अकेला है और जाता अकेला है। आने जाने के लिए अकेलापन चल जाएगा, पर धरती पर जीवन जीने के लिए अकेलापन भारभूत लगता है, इसीलिए साथ होना जरूरी है। अच्छा, जरा सोचिए कि अपने आप पर लव का जो निशान चलता है वो कैसा होता है? कैसा? ऐसे ही तो बनता है ना, या कुछ और चेंज होता है? थोड़ा सा देख लीजिए। मुझे अगर बराबर ना भी आ पाए तो आप लोग ज़्यादा एक्सपर्ट होंगे। ये है लव का निशान। अब जरा बताइए, ये एक निशान क्यों नहीं है?
अब सोचिए, प्रेम की क्यों जरूरत है जीवन में? ये एक निशान है एक इंसान का, ये दूसरा निशान आके मिल रहा है दूसरे इंसान का। जीव आता तो अकेला है, जाता भी अकेला है, पर संसार में रहने के लिए, सुखी जीवन का मालिक बनने के लिए इन दो बिखरे हुए लोगों को, दो बिखरी हुई आत्माओं को, दो टूटे हुए दिलों को आपस में जोड़ने की जरूरत है। और यहाँ इस जुड़ने का नाम ही है सुखी जीवन। नफरतों को पालना अपने दिल में आग को साथ में लेकर चलना है। क्रोध को अपने दिल में पालना बम को अपने साथ लेकर के चलना है। जैसे बम जब भी फूटेगा तो विनाश करेगा, ऐसे ही नफरतें जब भी हमारे भीतर पैदा होंगी, जलेंगी, आग सुलगाएंगी, तब तब हमारा नुकसान और दूसरों का भी नुकसान। क्रोध का बम जब जब फूटेगा तब तब नुकसान, नुकसान, नुकसान। धरती पर आए हो तो प्रेम के पुल बनाओ, धरती पर रह करके देश की दीवारें खड़ी मत करो। धरती पर हम द्वेष की दीवारें खड़ी न करें, प्रेम के पुलों का निर्माण करें, एक दूसरे से आपस में जुड़ने का काम करें। अगर हम धरती पर हैं और अगर हमें लगता है अमुक व्यक्ति के साथ मैंने बोलचाल बंद कर दी है, मैं उसका मुंह भी देखना पसंद नहीं करता, तो समझ लो आप जिंदगी की बाजी हार रहे हैं। आपको 100 में से केवल 70% मिलेंगे। पर अगर आप ये कहने के लिए तैयार हो जाएं कि साहब मेरा कोई दुश्मन नहीं है, मेरी किसी के साथ भी बोलचाल बंद नहीं है, मैं सबसे हिल मिल कर बोलता हूं और सबके प्रति अपने मीठे मधुर शब्दों का इस्तेमाल करके उनके जीवन में शरबत घोलता हूं, समझ लेना आपने 100 में से 100 नंबर हासिल कर लिए हैं। ये धरती जीने के लिए है, प्रेम से जीने के लिए है। जीवन में प्रेम आएगा तो खिलावट आएगी। परिवार की ताकत भी प्रेम है। परिवार में अगर प्रेम रहेगा तो 10 लोग साथ रह करके स्वर्ग का निर्माण करेंगे। और परिवार में अगर प्रेम नहीं रहेगा, बीच बीच में दीवारों पर दीवारें अगर हमने खड़ी कर ली है, तो भाई फिर वो मिट्टी का मकान तो हो सकता है, वो स्वर्ग को ईजाद करने वाला घर और परिवार तो नहीं हो सकता। घर में स्वर्ग तो तभी आता है जब हम लोग आपस में एक दूसरे का साथ देते हैं, एक दूसरे को प्यार देते हैं, एक दूसरे के सुख दुख में काम आते हैं। अब सोचो, घर में एक माँ बाप से पैदा हुई चार संतानें, चारों टूट गई, बिखर गई, अलग अलग घर बसा लिए, एक दूसरे से कोई बोल भी नहीं रहा। अगर घर साथ भी है तो एक दूसरे का मुंह भी देखना पसंद नहीं करते हैं। तो भाई जहाँ प्रेम नहीं है वहाँ धर्म का निवास कैसे हो सकता है? और जहाँ धर्म का निवास नहीं है वहाँ पर महालक्ष्मी जी का निवास भी कैसे हो सकता है? आपस में अगर हम बोलना छोड़ देंगे तो भाई कमरों में और कब्रों में कुछ तो फर्क बनाकर रखो। कमरों में और कब्रों में कुछ तो फर्क बना करके रखो। कमरों में भी लोग रहते हैं और कब्रों में भी लोग रहते हैं। कब्रों में रहने वाले लोग भी आपस में बोलते नहीं हैं और कमरों में रहने वाले लोग भी अगर आपस में बोलते नहीं तो भाई वो घर मकान नहीं हुआ, वो घर भी हमारा कब्रिस्तान हो गया। आपस में बोलो भाई भाई आपस में बोलो। मान लिया कभी कोई बात हो भी गई, उसको लेकर के खींचते मत रहो। हो गई, बीत गई सो बात गई, तकदीर का शिकवा कौन करे, जो तीर कमा से निकल गया उस तीर का पीछा कौन करे। हो गई, कल की बात थी, हो गया कल का मैटर फिनिश। आज का फिर भगवान ने दिन दिया है, आज वापस अपन प्रेम से जिएंगे। प्रेम दोगे प्रेम लौट कर आएगा, नफरतें दोगे नफरतें लौट कर आएंगी। यहाँ तो लोग कहते हैं ये सात जन्म का मेरा इनका साथ है। कुछ लोग तो कहते हैं सौ साल पहले हमें तुमसे प्यार था, आज भी है और कल भी रहेगा। भाई सौ सौ साल का हम रिश्ता जोड़ते हैं, सात सात जन्मों का हम रिश्ता जोड़ते हैं। प्यार करने के लिए हमें सात जन्म भी थोड़े लगते हैं। तो फिर हम बीच में ये नफरतों को पालकर, क्रोध और वैर वैमनस्य को पाल करके अपने सात जन्मों को सत्तर जन्मों तक क्यों खिसकाते हैं? प्यार से रहें, नफरतों को दिल से हटाएं। भाई भाई है, प्यार लाओ। पति पत्नी है, प्यार लाओ। सास बहू है, प्यार लाओ। परिवार हमेशा प्रेम चंद जी से चलता है, हुक्म चंद जी से परिवार नहीं चला करता। परिवार हमेशा प्रेम चंद जी से चलता है, हुक्म चंद जी या राय चंद जी से परिवार नहीं चला करता। केवल हुक्म का डाल रहे हो, केवल हाका हुक्का कर रहे हो, उससे परिवार नहीं चलता। परिवार कैसे चलता है? प्रेम चंद जी से चलता है, हुक्म चंद जी या राय चंद जी से परिवार नहीं चलता। लोग तो आएंगे, बड़ी बड़ी सलाह देंगे, कोई कैकई बन करके सलाह देगा और कोई शकुनी बन करके सलाह देगा। लोग तो कोई राय चंद जी बनकर आएंगे और कोई हुक्म चंद जी बनकर आएंगे। परिवार तो चलता है केवल प्रेम चंद जी से। भाई भाई के बीच भी प्रेम हो और पति पत्नी के बीच भी प्रेम हो। अगर झगड़ते रहोगे पति पत्नी तो भाई तुम भी दुखी, अगला भी दुखी। कुछ दिन पहले एक पति अपनी धर्म पत्नी को साथ लेकर के आया। आया तो था ये सोच करके जाता हूं गुरु महाराज के पास अपनी पत्नी को भी ले जाता हूं, कुछ उस पर भी अच्छे संस्कार पड़ेंगे। वो लेके आ गया अपनी पत्नी को, और पत्नी ने तो आते ही अपने पति की इतनी सारी शिकायतें करनी शुरू कर दी कि पति सोचने लगा यार मैं लेके क्यों आया। इतनी सारी शिकायतों की फेहरिस्त तैयार करनी शुरू कर दी, बोलती जा रही है, बोलती जा रही है, बोलती जा रही है। तो मुझे लगा दो में से किसी एक की मरम्मत होनी ज़रूरत है, या तो पत्नी की मरम्मत होनी ज़रूरी है कि जो लगातार अपने पति की शिकायत कर रही है, और या फिर पति वाकई में ऐसा होगा कि जो पत्नी उनकी इस तरह की लगातार शिकायत कर रही है। पर मैंने देखा वो पति, पत्नी बोलती जा रही है शिकायतें, दस मिनट तक वो पति बिल्कुल चुपचाप रहा, कुछ भी उसने ऐसा नहीं कहा कि मेरी पत्नी सही बोलती है, गलत बोलती है, ये बोलती है, वो बोलती है। मैं उस पति की शांति और समता को देख रहा था, मैं उसके समत्व भाव, सामायिक भाव को देख रहा था। मुझे लगा कि इनकी धर्मपत्नी से कहना चाहिए, पत्नी जी आप भी हमारे यहाँ रोजाना आना शुरू कर दो तो आपके भी मन की शिकायतें दूर हो जाएगी। क्योंकि जब सुबह उठते ही हमने अपने आप से कह दिया मैं दूसरों को वो जैसे भी हैं बिना किसी शिकायत के उनको स्वीकार करता हूं। पति अगर 50 साल का है और पत्नी 45 साल की है, साथ में 20 साल रह लिए तब भी इतनी शिकायतें पल रही है, तो अब सोचो अब हमें किसको ठीक करना है? खुद को ठीक करना है, एक दूसरे को ठीक करना है? हैं? हमें खुद को ठीक करना है, ना कि एक दूसरे को ठीक करना है। एक दूसरे को ठीक करने के चक्कर में तो 20 साल बिता दिए, न तुम इसको ठीक कर पाए न वो उसको ठीक कर पाया। इसलिए एक दूसरे को ठीक करने के बजाय खुद को ही थोड़ा सा ठीक कर लो, प्रेम लाओ। जीवन में प्रेम की जरूरत है। सास और बहू भी है तो मैं कहूँगा सास और बहू के बीच में भी प्रेम लाओ, पति और पत्नी है तब भी प्रेम लाओ। अगर प्यार करते रहोगे तो पति और पत्नी का रिश्ता एक ऐसा रिश्ता है जो धरती पर ही इंसान को स्वर्ग का सुख और सुकून दे दिया करता है। ऐसे ही सास बहू का रिश्ता है। मेरा मानना है घर और परिवार में ये दो जीव, जैसे कुत्ता और बिल्ली है ना, ये दो जीव, वैसे ही घर में सास और बहू, ये दो जीव अगर प्यार से रहना सीख जाए तो सुखी जीवन का सारा मंत्र और तंत्र यही सिद्ध हो जाए। नारी की दुश्मन नर कम है और नारी की दुश्मन नारी ज्यादा है। सासू जब अपने बेटी के लिए लड़की देखने जाती है तब तो कई बड़ी बड़ी बातें ठोकती है, और जब शादी होके आ जाती है फिर वही पापड़ वही बेलन, कहाँ जा रही है, किसको पूछी जा रही है, क्यों जा रही है? उसे लगता है यार मैंने ये छाती कूटा मोल ही क्यों लिया, मैंने ये छाती कूटा ही क्यों मोल लिया, मैं पहले सुखी थी ना, तो अब मैंने शादी करके अपने आप को सुखी बनाया कि दुखी बनाया? सुखी जीवन हो सकता है। बहू जब सासू माँ को नहीं टोकती कि मम्मी जी आप बाहर क्यों जाते हैं, तो सासू माँ बार बार बहू को क्यों टोकती रहे कि बाहर क्यों जाती हो? जीने की आज़ादी दो भाई। सास को जब जीने की आज़ादी है तो सास ही सारा का सारा बहू पर नियंत्रण क्यों करे? बहू शब्द ही हट जाए और हर घर में बेटी शब्द पैदा हो जाए। जैसे हम बेटी कॉलेज जाना चाहती तो हम जाने देते हैं कि नहीं? जाने देते हैं। बेटी कॉलेज जाना चाहे तो छूट है, बेटी ब्यूटी पार्लर जाना चाहे तो छूट है, बेटी फिल्म देखने के लिए जाना चाहे तो छूट है, और बहू अगर मंदिर भी जाना चाहे तो सास एक सेकंड में टोक देती है, हैं तू तो मंदिर निकल गई, नाश्ता कौन बनाई? बेटी को जब सारे अधिकार हैं तो बहू पर ही सारे अंकुश क्यों लगाए जाएं? मैं कहूँगा सास और बहू अच्छा होगा, पति पत्नी का रिश्ता तो रहने दो, बाकी सास और बहू, सास भी अपने में से ये शब्द निकाल दे सास, बहू भी ये शब्द निकाल दे बहू, तो बहू सासू की बेटी बन जाए और सासू बेटी की मां बन जाए। अगर ये एक मंत्र घर घर में लागू हो जाए तो किसी भी बहू और सास का जीवन दुखी होने से बच जाएगा। कहते हैं भगवान महावीर के समय में जब वो उपदेश देते थे तो भगवान महावीर के समवसरण के बाहर शेर और गाय दोनों एक साथ आकर के तालाब में पानी पीते थे। भाई कलयुग आ गया है तो इस पंचम आरे में गाय और शेर को तो मैं इकट्ठा नहीं कर सकता, पर हाँ हमने हजारों घरों के सासू और बहू को, रिश्तों को जरूर मधुर बनाया है। और हम मानकर चलते हैं अगर हमने सास और बहू इन दोनों को अगर एक तालाब में पानी पिलाना शुरू कर दिया तो समझ लो हमने शेर और गाय दोनों को एक साथ मिला दिया है। महावीर का वो युग हमने फिर से जीवित कर डाला है। अगर हम शेर और गाय, सास और बहू दोनों को एक साथ कर दिया तो सासू ये तो चाहती है मारी बहू मने गर्मा गर्म खाणो खवावे, तो भाई बहू भी तो कणी चावे कि सासू माँ थे भी मने कणी गर्मा गर्म खाणो बना खवाया करो।
तो एक काम करना चाहिए, अगर सासू के हाथ पांव चलते हैं तो बहू गरम गरम फुलके उतार कर सासू को खिलाए और सासू माँ अपना दिल इतना बड़ा करे, बहू से कहे बेटा तू बैठ, मैं थारे वास्ता गरम गरम फुलका उतारूं। जिस दिन सासू ये बड़ा कदम उठाने के लिए तैयार हो जाती है, बताओ जीवन सुखी होगा कि नहीं, परिवार सुखी होगा कि नहीं? यही है सुखी जीवन का मंत्र कि परिवार के बीच में प्रेम लाओ। जहाँ प्रेम होता है, जहाँ प्रेम देव आता है, वहाँ धन देव और यश देव तो अपने आप चले आया करते हैं। तो।